नमस्कार, Drishti IAS के न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है swami vivekanand की जयंती और राष्ट्रीय युवा दिवस। आज की अगर न्यूज़ की बात करें तो prime minister to inaugurate twenty fifth national youth festival on 12 January in puducherry. आज का टॉपिक के जो चर्चा के बिंदु रहेंगे वह हैं, न्यूज़ क्या है, राष्ट्रीय युवा दिवस के बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद राष्ट्रीय युवा दिवस की बात होगी तो swami vivekanand का जीवन परिचय महत्वपूर्ण रहेगा। उसके बाद हम जानेंगे कि swami vivekanand के योगदान क्या-क्या रहे हैं और उनकी 21वीं सदी में क्या उपयोगिता है। साथ ही हम देखेंगे कि इस टॉपिक से जुड़े हुए अभी तक मुख्य परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं और हम बात करेंगे आज के अभ्यास प्रश्न की। आज का हमारा topic GS paper first, fourth और एसए से रिलेटेड है। बात करते हैं न्यूज़ की तो आज यानी 12 जनवरी को swami vivekanand जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। puducherry में 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। 1984 को अंतर्राष्ट्रीय युवा वर्ष के रूप में घोषित किया गया। उसी वर्ष भारत सरकार ने swami vivekanand के जन्म दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की और 1985 में पहला राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय युवा दिवस को मनाने के उद्देश्यों की बात करें तो युवाओं को प्रेरित कर समाज को swami vivekanand के विचारों से अवगत कराना इसका उद्देश्य है। इस अवसर पर स्कूल और कॉलेज में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है, जैसे निबंध लेखन, भाषण, युवा सम्मेलन, खेल प्रतियोगिताएं आदि। इस वर्ष प्रधानमंत्री द्वारा दो विषय मेरे सपनों का भारत और unsung heroes of Indian freedom movement को चुना गया है। इस साल राष्ट्रीय युवा दिवस 2022 की थीम है it's all in the mind. यह swami vivekanand की एक प्रमुख शिक्षा है। swami vivekanand का युवाओं को कहना था कि उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाता। अब बात करते हैं swami vivekanand के जीवन परिचय की। swami vivekanand, जिन्हें बचपन में नरेंद्र नाथ दत्त के रूप में जाना जाता था, उनका जन्म 12 जनवरी 1863 को कोलकाता में एक संपन्न परिवार में हुआ था। उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। तब तक उन्होंने विभिन्न विषयों, विशेष रूप से पश्चिमी दर्शन और इतिहास का व्यापक ज्ञान प्राप्त कर लिया था। वे कुछ समय तक ब्रह्म समाज आंदोलन से जुड़े रहे। कुछ समय बाद उन्हें ईश्वर के अस्तित्व के बारे में संदेह होने लगा। उस समय उन्होंने पहली बार कॉलेज में अपने प्रोफेसर shri ramkrishan के बारे में सुना। एक दिन नरेंद्र shri ramkrishan से मिलने गए। इस प्रकार एक गुरु शिष्य संबंध शुरू हुआ जो आध्यात्मिक गुरुओं के इतिहास में काफी अनूठा है। कुछ वर्षों के बाद दो घटनाएं हुई जिससे नरेंद्र को काफी परेशानी हुई। एक तो 1884 में उनके पिता की आकस्मिक मृत्यु और दूसरा shri ramkrishan की बीमारी। shri ramkrishan को गले का कैंसर हो गया था। बीमारी के दौरान shri ramkrishan ने इन युवकों में एक दूसरे के प्रति त्याग और भाईचारे की भावना का संचार किया और उन्होंने नरेंद्र को एक नए मठ के गठन के बारे में विशेष निर्देश दिए। 1886 में shri ramkrishan की मृत्यु के बाद उनके 15 युवा शिष्य, जिसमें एक बाद में शामिल हुए, उत्तरी कोलकाता के बड़ा नगर में एक साथ रहने लगे। और इसी के साथ नरेंद्र के नेतृत्व में उन्होंने एक नए मठवासी भाईचारे का गठन किया। 1887 में उन्होंने संन्यास की प्रतिज्ञा ली और नए नाम ग्रहण किए। नरेंद्र अब swami vivekanand बन गए। 1890 के मध्य में shri ramkrishan की दिव्य पत्नी श्री शारदा देवी का आशीर्वाद प्राप्त करने के बाद sawami ji ने बड़ा नगर मठ छोड़ दिया और भारत की खोज की लंबी यात्रा पर निकल पड़े। पूरे भारत में अपनी यात्रा के दौरान swami vivekanand जनता की भयावह गरीबी और पिछड़ेपन को देखकर बहुत प्रभावित हुए। वह भारत के पहले धार्मिक नेता थे जिन्होंने खुले तौर पर घोषणा की कि भारत के पतन का असली कारण जनता की उपेक्षा है। उन्होंने कृषि और ग्रामोद्योग आदि के लिए उन्नत तकनीकों को सिखाए जाने पर जोर दिया। साथ ही विवेकानंद ने भारत में गरीबी की समस्या की जड़ को समझा। उन्होंने शोषित समाज के लिए कहा कि सबसे पहले यह आवश्यक है कि उनके मन में विश्वास जगाया जाए। उन्होंने धर्मनिरपेक्ष ज्ञान को उनकी आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए और आध्यात्मिक ज्ञान को उनमें खुद पर विश्वास करने और उनकी नैतिक भावना को मजबूत करने के लिए आवश्यक बताया। लेकिन प्रश्न यह था कि इन दो प्रकार के ज्ञान को जनसाधारण में कैसे फैलाया जाए। उन्हें एक बात स्पष्ट हो गई थी कि शिक्षा के प्रसार और गरीब जनता और महिलाओं के उत्थान के लिए अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए समर्पित लोगों के एक कुशल संगठन की आवश्यकता होगी। वह चाहते थे कि एक ऐसी मशीनरी को गति दी जाए जो सबसे महान विचारों को सबसे गरीब और जरूरतमंद लोगों के द्वार तक ला सके। इस उद्देश्य को पूरा करने और सेवा करने के लिए ही sawami ji ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। swami vivekanand ने 1893 में शिकागो में होने वाली विश्व धर्म संसद के बारे में सुना। भारत में उनके मित्र और प्रशंसक चाहते थे कि वे संसद में भाग लें। उन्होंने अमेरिका जाने का फैसला किया, जिसके मुख्य दो उद्देश्य थे। पहला यह है कि वह अपने गुरु के संदेश को दुनिया के सामने पेश करना चाहते थे। दूसरा, जनता के उत्थान की परियोजनाओं के लिए वित्तीय मदद लेना उनके उद्देश्यों में शामिल था। उन्होंने शिकागो सम्मेलन में अपने भाषण की शुरुआत sisters and brothers of America कहकर की, जिसके बाद पूरा भवन तालियों से गूंज उठा। इस भाषण के बाद पश्चिमी दुनिया में भारतीय ज्ञान के दूत के रूप में उनका स्वागत हुआ। जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में वे भारत लौट आए और उन्होंने भारत के विभिन्न हिस्सों में कई व्याख्यान दिए। जून 1899 में वे दूसरी यात्रा पर पश्चिम गए। वहां कई व्याख्यान देने के बाद वे दिसंबर 1900 में बेलूर मठ लौट आए। उनका शेष जीवन भारत में लोगों को प्रेरित और मार्गदर्शन करने में व्यतीत हुआ। इसके बाद उनका स्वास्थ्य खराब होने लगा और 4 जुलाई 1902 को उन्होंने अपना देह त्याग दिया।
अब बात करते हैं कि स्वामी विवेकानंद के क्या-क्या योगदान रहे। हमने जैसे बताया कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, बेलूर मठ की स्थापना की। इसके बाद धर्म की नई समझ यदि हम समझें तो वह sawami ji की ही then थी। स्वामी विवेकानंद ने कहा कि धर्म भी विज्ञान जितना ही वैज्ञानिक है। धर्म चेतना का विज्ञान है। धर्म और विज्ञान एक दूसरे के विरोधी नहीं बल्कि पूरक हैं। साथ ही साथ मनुष्य को एक नया दृष्टिकोण भी स्वामी विवेकानंद ने दिया, जिसे आध्यात्मिक मानवतावाद की नींव के रूप में देखा जा सकता है। यदि बात नैतिकता और नैतिकता का नया सिद्धांत की करें तो उनका कहना था कि व्यक्तिगत जीवन और सामाजिक जीवन दोनों में प्रचलित नैतिकता ज्यादातर डर पर आधारित है। कहीं पुलिस का डर तो कहीं सार्वजनिक उपहास का डर, कहीं ईश्वर की सजा का भय तो कहीं कर्म का भय। विवेकानंद ने आत्मा की आंतरिक शुद्धता और एकता पर आधारित नैतिकता का एक नया सिद्धांत दिया। उनका कहना था कि हमें शुद्ध होना चाहिए क्योंकि पवित्रता ही हमारा वास्तविक स्वरूप है, हमारी सच्ची दिव्य आत्मा है। इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान स्वामी विवेकानंद का पूर्व और पश्चिम के बीच सेतु के रूप में देखा जा सकता है। उन्होंने पश्चिमी लोगों को हिंदू धर्म ग्रंथों, दर्शन, हिंदू जीवन शैली और संस्थानों से परिचय कराया। उन्होंने पश्चिमी लोगों को यह एहसास कराया कि उन्हें भारतीय आध्यात्मिकता से बहुत कुछ सीखना चाहिए। उन्होंने दिखाया कि भारत की गरीबी और पिछड़ेपन के बावजूद विश्व संस्कृति को बनाने में भारत का बहुत बड़ा योगदान है। इस तरह उन्होंने शेष विश्व से भारत के सांस्कृतिक अलगाव को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वहीं दूसरी ओर उन्होंने प्राचीन हिंदू शास्त्रों, दर्शन, संस्थाओं आदि की व्याख्या द्वारा भारतीयों के मन को पश्चिमी संस्कृति के दो सर्वोत्तम विषयों, जिनमें शामिल है विज्ञान और प्रौद्योगिकी और मानवतावाद को व्यवहारिक जीवन में स्वीकार करने और लागू करने के लिए तैयार किया। उन्होंने भारतीयों को पश्चिमी मानवतावाद, जिसमें शामिल है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, सामाजिक समानता, न्याय और महिलाओं के सम्मान के विचार, इन सबको भारतीय परिवेश के अनुकूल बनाना सिखाया। अगर हम बात करें कि स्वामी विवेकानंद के योगदान की आज 21वीं सदी में क्या उपयोगिता है, तो इस पर एक नज़र डालते हैं। स्वामी विवेकानंद ने भारतीय संस्कृति की वास्तविक नींव का खुलासा किया और इस तरह एक राष्ट्र के रूप में एकता की भावना को स्पष्ट रूप से परिभाषित और मजबूत किया। उन्होंने विविधता में एकता के सिद्धांत के आधार पर हिंदू धर्म का समग्र एकीकरण किया। sawami ji ने भारतीयों को अपने देश की महान आध्यात्मिक विरासत की उचित समझ दी और इस प्रकार उन्हें अपने अतीत पर गर्व कराया। इसके अलावा उन्होंने भारतीयों को पश्चिमी संस्कृति की कमियों और इन कमियों को दूर करने के लिए भारत के योगदान की आवश्यकता की ओर इशारा किया।
इस तरह उन्होंने भारत को एक वैश्विक मिशन वाला राष्ट्र बताया। एकता की भावना, अतीत पर गर्व, ये ऐसे कारक थे जिन्होंने भारत के राष्ट्रवादी आंदोलन को वास्तविक ताकत और उद्देश्य दिया। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के कई प्रख्यात नेताओं ने उनकी ऋणता को स्वीकार किया। स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने लिखा, अतीत में जड़े विवेकानंद जीवन की समस्याओं के प्रति अपने दृष्टिकोण में आधुनिक थे और भारत के अतीत और उसके वर्तमान के बीच एक तरह का सेतु थे। वह उदास और निराश हिंदू मन के लिए एक टॉनिक के रूप में आए और इसे आत्मनिर्भरता और अतीत में कुछ जड़ें दी। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लिखा, स्वामी जी ने पूर्व और पश्चिम, धर्म और विज्ञान, अतीत और वर्तमान में सामंजस्य स्थापित किया और इसलिए वह महान है। हमारे देशवासियों ने उनकी शिक्षाओं से अभूतपूर्व आत्मसम्मान, आत्मनिर्भरता और आत्मबल प्राप्त किया है। नए भारत के निर्माण में स्वामी जी का सबसे अनूठा योगदान भारतीयों के दिमाग को दलित जनता के प्रति उनके कर्तव्य के प्रति खोलना था। भारत में कार्ल मार्क्स के विचारों को जानने से बहुत पहले स्वामी जी ने देश के धन के उत्पादन में श्रमिक वर्गों की भूमिका के बारे में बात की। वो भारत के पहले धार्मिक नेता थे जिन्होंने जनता के लिए बात की, सेवा का एक निश्चित दर्शन तैयार किया और बड़े पैमाने पर सामाजिक सेवा का आयोजन किया। आज 21वीं सदी में ये सभी विचार और उद्देश्य युवाओं को मजबूती देते हैं और अपने लक्ष्यों को साधने में ये विचार युवाओं को प्रेरित करते हैं। आइए अब बात करते हैं कि मुख्य परीक्षा में क्या-क्या प्रश्न इससे संबंधित पूछे गए हैं। तो यदि हम पहले प्रश्न की बात करें तो जीएस पेपर 4 में प्रश्न पूछा गया है कि जीवन में नैतिक आचरण के संदर्भ में आपको किस विख्यात व्यक्तित्व ने सर्वाधिक प्रेरणा दी है, उसकी शिक्षाओं का सार प्रस्तुत कीजिए। विशिष्ट उदाहरण देते हुए वर्णन कीजिए कि आप अपने नैतिक विकास के लिए उन शिक्षाओं को किस प्रकार लागू कर पाए हैं। 150 शब्दों में इस प्रश्न का उत्तर देना है। यूपीएससी मेंस 2014 में यह प्रश्न पूछा गया है। जीएस पेपर फर्स्ट, क्या बात है जो भारतीय समाज को अपनी संस्कृति को जीवित रखने में अद्वितीय बना देती है, चर्चा कीजिए। 150 शब्दों में इस प्रश्न का उत्तर देना है। यह यूपीएससी मेंस 2019 का सवाल है। फिर जीएस पेपर फर्स्ट से संबंधित एक और सवाल, 19वीं शताब्दी के भारतीय पुनर्जागरण और राष्ट्रीय पहचान के उद्भव के मध्य संलग्नताओं का परीक्षण कीजिए, यूपीएससी मेंस 2019। इसके अलावा एसे में भी इससे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं, जैसे मूल्य वे नहीं जो मानवता है, बल्कि वे हैं जो मानवता को होना चाहिए, यूपीएससी मेंस 2019। इसी तरह यूपीएससी मेंस 2020 में एक ऐसे आया हुआ है, जो हम है वह संस्कार, जो हमारे पास है वह सभ्यता। तो जब भी इस तरह के प्रश्न आते हैं तो स्वामी विवेकानंद का जीवन परिचय इसमें खासा योगदान करता है।
अब अभ्यास प्रश्न की बात करें तो आज का सवाल है, स्वामी विवेकानंद के शब्दों से आप क्या समझते हैं? एक ऐसी मशीनरी को गति दी जाए जो सबसे महान विचारों को सबसे गरीब और ज़रूरतमंद लोगों के द्वार तक ला सके। 250 शब्दों में इस प्रश्न का उत्तर लिखना है, प्रैक्टिस करनी है। आज का हमारा टॉपिक यहीं समाप्त होता है। कल फिर नए टॉपिक के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।